नमस्कार साथियो, आज 2 अक्टूबर 2024 है, सबसे पहले जन्म दीन की हर्दिक सुपकान है उन दोस्तों के लिए जिनका आज जन्म दिवस है, तो चलते हैं दोस्तों आज VLS Finance Limited पे चर्चा करते हैं, इसका मार्केट का है 1464 करोड का है, करेंट प्राइस 421 रूपिया है, जबक कि बुक बेलू 857 रूपिया, बुक बेलू से काफी नीजे में ट्रेट कर रही है, याने कि 50% से भी कम है, इस्टॉप पी चार दसमलो 49 का है, आरोसी 14.1 परसेंट का है, और आरोई 11.8 परसेंट का है, बावन भी काहाईलो 455 रूपिया और 1 से 1 रूपिया, डेविडेन डि 0.36 परसेंट का है, फेस बेलू 10 रूपिया है, बैलेंस सीट के मामले में भी ये स्टॉप ठीक ठाक है, क्योंकि इसके पास में रिजर्ब 2948 करोड का है, और इन्वेस्टमेंट 3158 करोड का है, ये रहा आपका स्क्रीन पर लेटेस्ट अपडेट नूज, बेलेस्ट फाइन of the 37th Annual General Meeting of the Company, काफी अच्छा अपडेट नूज है इस एश्टॉप के लिए, ये नूज को पढ़ने से समझ में आया यही कि 28 सितंबर 2024 को 33 पीम, पर Annual General Meeting रखा गया था, जो कि वीडियो कॉन्फरेंस के माध्यम से हुआ था, तो काफी अच्छा अपडेट नूज है, इसमें और डिटेल में क्या है, जो कि देख सकते हैं, इस समझ में किर्पिया से भी सुची बद्ता, दाईतुब और परकती करन आवश सकता है, विनियम 2015 के विनियमन, 44 के तहट अवस्यक मतदान परिनाम अनुलगनक एक कॉली के रूप में अनुभाग के अनुसार, 1 अक्टूबर 2024 की संविक्षक की संयुक्त रिपोर्ट के साथ सलंगन करे, कम्पनी अधिनियम 2013 के 108 कम्पनी प्रवंदन और प्रसासन नियम 2014 के नियम 24 इसका डिटेल आगे के पेजों में इस प्रकार है, जो कि वीडियो को पहुच करके और अच्छी तरीके से इसको अध्यन करने की जरूरत है, बाकी मैं सौट में वीडियो बनाना चाहता हूं, ताकि समय ज्यादा नहीं लगे वीडियो में, यह कंपनी मेरे आइडिया अनुसार काफी अच्छा है, बाकी इन्वेस्टमेंट अपने बुद्धी वीवे का अनुसार और सूझ भूज के अनुसारी करिएगा दोस्तों, क्योंकि मैं वीडियो बनाता हूं, जानकारी के लिए श्रीप, और कोई मेरा खास उदेश से वैसा नहीं है, बस छोटी सी उदेश से है कि हाँ, कोई भी अपना पैसे का इन्वेस्टमेंट करें, तो अच्छे जगा पे करें, ताकि किसी को नुक्सान की भरपाई नहीं करन करना पर है, जानके सकते हैं, बसेंडिया.com वेबसाइट पर, इस कंपनी के शेर का ट्रेडिंग जो हुआ है, उसमें डिलेवरी में उठाया गया 52.70%, काफी अच्छा, डिलेवरी परसेंटेज है, और आप नसेंडिया.com वेबसाइट पर, जैसा कि आपको दीख रहा होगा सेर पराइज, 422 रुप्या, और यहां पर डिलेवरी परसेंटेज, बी एसी के मुकावले काफी कम है, जो की 38.87% का है, तो बी एलेवरी फाइनन्स लिमिटेड, मेरे आइडिया नुसार, काफी अच्छा इस्टॉक है, बाकी इंवेस्टमेंट, अपने बुद्धिवी वि था, और देखते हैं नेक्स्ट ट्रेडिंग डे में, कैसा इसका इफेक्ट परता है, मेरा तो मानना है पोजेटिव इफेक्ट परेगा, बाकी मेरे साथ अब तक बने रहने के लिए धन्यवाद साथियो, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नए श्टॉक के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार